दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आपका YouTube चैनल AB TECH में। आज है 21 जनवरी 2024 और जान लेते हैं आज की महत्वपूर्ण खबरें जो आज के प्रमुख समाचार पत्रों पर छाई हुई हैं। सबसे पहले यहाँ पर देखिए अपडेट है कि नई नियमावली के तहत होगी Librarian के पदों पर भर्ती। प्रदेश के अशासकीय सहायता प्राप्त महाविद्यालयों और राजकीय महाविद्यालयों में नई सेवा नियमावली के तहत Librarian के पदों पर भर्ती की जाएगी। इसके लिए शासन स्तर पर दो अलग-अलग नियमावली तैयार किए जाने की प्रक्रिया शुरू कर दी गई है। प्रदेश के 170 राजकीय महाविद्यालयों में से 110 महाविद्यालयों में Librarian के पद खाली हैं। वहीं 331 अशासकीय सहायता प्राप्त महाविद्यालयों में से 100 महाविद्यालयों में Librarian के पद रिक्त पड़े हुए हैं। इन सभी रिक्त पदों पर भर्ती के लिए नई नियमावली तैयार की जा रही है। राजकीय कालेजों में Librarian के पदों पर लोक सेवा आयोग से भर्ती होगी और अशासकीय सहायता प्राप्त कॉलेजों में नए शिक्षा सेवा चयन आयोग के माध्यम से भर्ती की जाएगी। तो Librarian की भर्ती के लिए आप तैयार रहें, आने वाले टाइम पर Librarian की भर्ती होगी। हालांकि इसमें अभी वक्त लगेगा, अभी नियमावली तैयार की जा रही है Librarian की, इसके बाद भर्ती देखने को मिलेगी। आपको बता दें कि इस नियमावली को बनाने के लिए उत्तराखंड से नियमावली मंगा करके उसका भी अध्ययन किया जा चुका है। वहीं मध्य प्रदेश और राजस्थान से भी नियमावली मंगाई गई है। अन्य राज्यों की नियमावलियों का अध्ययन किए जाने के बाद ही उत्तर प्रदेश में Librarian भर्ती के लिए नई नियमावली तैयार की जाएगी। नई नियमावली में Librarian का जो पद होता है उसको प्रवक्ता पद का कैडर दिया जाएगा या नहीं, ये अभी तय नहीं है। उच्च शिक्षा निदेशालय के सूत्रों के अनुसार अलग-अलग राज्यों की नियमावली में अलग-अलग प्रावधान किए गए हैं। उदाहरण के तौर पर उत्तराखंड में प्रवक्ता और Librarian के पद अलग-अलग हैं। सूत्रों का कहना है कि नियमावली तैयार कर रही समिति को भी सुझाव दिए गए कि दोनों पदों को अलग-अलग रखा जाए। सुझाव के साथ ये भी तर्क दिया गया कि Librarian अगर प्रवक्ता का काम करेगा तो लाइब्रेरी कौन संभालेगा। वहीं राजस्थान में सरकार ने शासकीय कॉलेजों में कर्मचारियों और शिक्षकों को राजकीय कॉलेजों में समायोजित करने के बाद अशासकीय कॉलेजों को स्वायत्त पोषित संस्थान का दर्जा दे दिया है। हालांकि राजस्थान में अशासकीय कॉलेजों की संख्या बहुत कम थी। तो कुल मिलाकर के एक नई वैकेंसी आपके लिए रहेगी, नए पद सृजित होंगे और इसमें जो नई नियमावली के तहत ही भर्ती की जाएगी Librarian की।
यहाँ पर देखो अपडेट है कि शिक्षा आयोग गठन में देरी को लेकर के युवाओं ने राष्ट्रपति से लगाई गुहार। शिक्षा सेवा चयन आयोग गठन में हिला हवाली और देरी से आजिज युवाओं ने राष्ट्रपति से हस्तक्षेप कर तत्काल गठन करने के लिए गुहार लगाई है। तीन जनवरी 2023 को माननीय मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ द्वारा आयोगों का मर्जर कर शिक्षा सेवा चयन आयोग के गठन की घोषणा की थी, लेकिन आयोग गठन नहीं होने से टीजीटी, पीजीटी और असिस्टेंट प्रोफेसर की परीक्षाएँ संपन्न नहीं हो सकी हैं। युवा मंच की ओर से राष्ट्रपति के अधिकृत ईमेल आईडी और एक्स पर पोस्ट करके यहाँ पर मांग की गई है। साथ ही साथ छः लाख रिक्त पदों को भी भरने की मांग की गई है। इसी प्रकार बहुत सारे पद यहाँ पर खाली हैं। टीजीटी, पीजीटी में पच्चीस हज़ार, राजकीय माध्यमिक विद्यालयों में लगभग दस हज़ार, प्राथमिक विद्यालयों में लगभग एक लाख छब्बीस हज़ार पद रिक्त हैं। इन पदों को तत्काल भर्ती के माध्यम से भरने की भी मांग की गई है। देखो यहाँ पर अपडेट है केंद्रीय कर्मियों को निश्चित पेंशन की गारंटी संभव। आगामी वित्त वर्ष 2024-25 में सरकार NPS के तहत केंद्रीय कर्मचारियों को बड़ी खुशखबरी दे सकती है। यह खुशखबरी NPS में शामिल केंद्रीय कर्मचारियों को पेंशन की एक निश्चित गारंटी के रूप में हो सकती है। ओल्ड पेंशन स्कीम के तहत कर्मचारियों को आखिरी सैलरी की 50 प्रतिशत राशि पेंशन के रूप में निर्धारित की जाती है और फिर महँगाई भत्ते के साथ ही उनकी पेंशन बढ़ती भी रहती है। एक जनवरी 2004 से या उसके बाद नौकरी करने वाले कर्मचारियों को पेंशन की गारंटी अभी फ़िलहाल नहीं है और NPS इनको दी जा रही, लेकिन इसमें कोई भी निश्चित राशि नहीं है। जो हाल ही में रिटायर हुए NPS के तहत टीचर्स, उसमें किसी को एक हज़ार, किसी को पंद्रह सौ, किसी को आठ सौ रुपये पेंशन मिलती है। अब इस तरीके से अगर पेंशन मिलेगी तो किसी का जीवन यापन कैसे पॉसिबल हो पाएगा? तो इसीलिए NPS की जगह ओपीएस जो है मांग की जा रही है। और आगे देखिए बताया गया कि पिछले कई सालों से राज्यों की तरफ से ओल्ड पेंशन स्कीम लागू करने की घोषणा के बाद केंद्र सरकार ने भी NPS की समीक्षा के लिए वित्त सचिव की अध्यक्षता में कमेटी का गठन किया था। सूत्रों के अनुसार कमेटी की रिपोर्ट लगभग तैयार है, जिसके मुताबिक NPS NPS के तहत भी केंद्रीय कर्मचारियों को आखिरी वेतन की एक निश्चित पेंशन राशि मिलने के रूप मतलब राशि के रूप में मिल सकती है। सरकार आखिरी वेतन की 35 से 40 प्रतिशत राशि पेंशन के निर्धारित कर सकती है। हालाँकि इस फैसले को लेकर के अभी कुछ भी स्पष्ट नहीं है। अब देखना यह होगा क्या इसमें अनाउंसमेंट किया जाता है वित्त वर्ष के दौरान, वित्त बजट के दौरान।
यहाँ देखो अपडेट है कि अवकाश चयन व प्रोन्नत वेतनमान में विलंब से शिक्षक नाराज। राजकीय महाविद्यालयों के शिक्षक, प्रधानाध्यापक, शिक्षिकाएं, प्रधानाचार्य की समस्याएं आदेश एवं शासनादेश जारी होने के बावजूद निस्तारित नहीं हो रही हैं। अवकाश एवं चयन प्रोन्नत वेतनमान स्वीकृत की ऑनलाइन कार्रवाई के निस्तारण में संबंधित कार्यालयों की जवाबदेही तय न होने से देरी हो रही है। एल टी ग्रेड प्रवक्ता अधीनस्थ राजपत्रित समूह खा एवं समूह खा उच्चतर का पदोन्नति कोटा शासनादेशों क्रम में अपूर्ण है। इतना नहीं, एल टी ग्रेड महिला पुरुष उत्तराखंड से स्थानांतरित प्रवक्ता और ये जो भी है इस मामले में कभी कई सारे लंबित हैं। तो कुल मिलाकर के यहाँ पर जो है प्रयागराज से अपडेट है कि ये समय से नहीं मिल पा रहा है, इस वजह से शिक्षक नाराज हैं। मुख्यमंत्री को पत्र भेज करके बताएगी माध्यमिक विद्यालयों की समस्याएं। यूपी बोर्ड प्रैक्टिकल्स को लेकर के यहाँ पर अपडेट है कि शिक्षकों के विवरण का सत्यापन पूरा, प्रायोगिक परीक्षा ड्यूटी जल्द। लिखा है 25 जनवरी शुरू होनी है यूपी बोर्ड इंटरमीडिएट प्रैक्टिकल परीक्षा। तो यहाँ पर देखिए बताया गया कि यूपी बोर्ड इंटरमीडिएट प्रैक्टिकल परीक्षा नज़दीक आने के साथ ही परीक्षक के रूप में शिक्षकों की ड्यूटी लगाए जाने का कार्य अंतिम दौर में है। इसके लिए विद्यार्थियों के विषय कोड सहित अन्य विवरणों का जांच यूपी बोर्ड ने प्रधानाचार्यों के माध्यम से पहले ही करा लिया। इसके उपरांत शिक्षकों के विवरण का भी सत्यापन कराया गया है, जिसमें विषय कोड पर विशेष रूप से ध्यान दिया गया है ताकि किसी दूसरे विषय के शिक्षक की ड्यूटी न लग जाए। एक दो दिन में परीक्षकों की ड्यूटी आवंटित कर दी जाएगी, ऐसा यहाँ पर अपडेट है। लेकिन आपको बता दें परीक्षकों की ड्यूटी लग चुकी है, कल रात ही ड्यूटी लग चुकी है, ड्यूटी वेबसाइट पर आ चुकी है। सभी विद्यालय जो जहाँ पर फर्स्ट फेज़ में प्रैक्टिकल्स होने हैं वो अपने लॉगिन आईडी के माध्यम से देख सकते हैं कि किस टीचर की उनके यहाँ प्रैक्टिकल पर के लिए ड्यूटी लगाई गई है। यहाँ पर देखो अपडेट है ये कि जिला विद्या निरीक्षक अयोध्या की तरफ से, और यहाँ पर ये मामला है कि आप लोग जानते होंगे जो भी ऐडेड विद्यालय हैं और जो भी राजकीय विद्यालय हैं तो वहाँ पर शासन द्वारा पहले से फीस निर्धारित की गई है कि इतनी फीस लगेगी। लेकिन ये एक विद्यालय है यहाँ पर इन्होंने तरफ से बच्चों से ज़्यादा फीस ली गई, जिसकी शिकायत की गई। तो शिकायत के दौरान जांच सही पाई गई। ऐसे में जो भी कक्षा अध्यापक वहाँ पर हैं, जो भी प्रधानाचार्य हैं, उन सब के खिलाफ जो है कार्रवाई की गई है। उनकी जो सेवा पुस्तिका है उसमें प्रतिकूल प्रविष्ट अंकित करवाया गया है डी की तरफ से, और साथ में प्रधानाचार्य की भी सेवा पुस्तिका में प्रतिकूल प्रविष्टि दर्ज कराई गई है। और दो सप्ताह के भीतर जो भी फीस एक्स्ट्रा ली गई है बच्चों से, उस फीस को वापस छात्रों को देने की बात कही गई है और जो भी कार्रवाई है उससे अवगत कराने के लिए डी महोदय को कहा गया है। तो दोस्तों ये हो गई आज की सारी सूचना। उम्मीद करेंगे वीडियो आपको पसंद आया होगा। इसी तरह के अपडेट्स के चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। धन्यवाद।